कुछ ख्वाब है कुछ अरमान है, कुछ ख्वाब है कुछ अरमान है, लो है जगी एक उम्मीद की, आओ कुछ कर दिखाए, सारी दुनिया पे छाए, पाले मंजिले झूले आसमां, हमें खुद पर यकीन, अब ख्वाब हमारे ताबीर भी हमारी, अब ख्वाब हमारे ताबीर भी हमारी, अब ख्वाब हमारे ताबीर भी हमारी।
उत्तर प्रदेश के एक छोटे से शहर सहारनपुर में एक मामूली फैमिली में पली बढ़ी स्मिता ने शुरू से ही अपने ख्वाबों को पंख देना शुरू कर दिया था। बचपन में अपने दादा की लाडली होने का फायदा उठाते हुए स्मिता ने अपनी पढ़ाई मुकम्मल की। समाज की बंदिशों को तोड़ते हुए स्मिता ने हर वो मंजिल को हासिल किया जिसके सपने वो हमेशा देखा करती थी। तीन बहनों में स्मिता सबसे चंचल और पढ़ने की बेहद शौकीन रही। स्मिता का सपना था कि उसे पढ़ लिख कर समाज के सामने एक मिसाल पेश करूं और अपने घर वालों का माली ताउन भी करूं। इसी जुस्तजू में स्मिता ने ग्रेजुएशन के बाद MBA किया, फिर मुंबई चली गईं। मुंबई में रहते हुए रंजन अग्रवाल से दोस्ती हुई और यही दोस्ती स्मिता की जिंदगी का टर्निंग पॉइंट साबित हुई। बाद में स्मिता और रंजन अग्रवाल ने शादी कर ली। शादी के बाद भी स्मिता के शौहर ने उन्हें उनकी परवाज़ के पंख दिए और वो वक्त भी आया जब 2022 में स्मिता ने मिसेस यूनिवर्स इंडिया का खिताब अपने नाम किया। आइए सुनते हैं स्मिता की कहानी खुद उनकी जुबानी।
जिंदगी के सफ़र में कई मराहिल देखे मैंने, इस महल की मुझको तसव्वुर कभी न थी। नाजरीन आदाब, मैं हूं पूजा मल्होत्रा और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम Khawab Hamare Tabeer Bhi Hamari। जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर हफ्ते आपको मिलवाते हैं एक खास शख्सियत से जिसने समाज में एक मिसाल पेश की हो, और आज की हमारी खास शख्सियत है Smita Ranjan Agarwal, जिन्होंने हाल ही में 2022 में मिसेस यूनिवर्स का खिताब हासिल किया और इन्होंने ये ग्लोबल मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और एक लाइफ कोच है। साथ ही ये कॉर्पोरेट्स में भी वर्क करती हैं as a investment banker. Smita ji, आपका हमारे प्रोग्राम में बहुत बहुत इस्तकबाल है।
Thank you Pooja ji.
Smita ji, सबसे पहले हम आपसे पूछना चाहेंगे आपके बचपन के बारे में और जानना चाहेंगे कि आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ।
पहले तो मैं ये बोलना चाहूँगी पूजा जी, आपने मुझे इस शो में इनवाइट किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मुझे भी आपने उसी लीड में शामिल किया, ये मेरे लिए एक बहुत ही गर्व की बात है। आज मैं दूरदर्शन चैनल के साथ जुड़ी हूँ और मुझे यहाँ पर आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, उसके लिए आपका तहे दिल से और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करती हूँ। अगर मैं देखा जाए तो मैं एक बहुत ही छोटे से शहर से, जिसका नाम है सहारनपुर, उत्तर प्रदेश में एक शहर है सहारनपुर में मेरा जन्म स्थान वहीं है। मैंने स्कूलिंग वहीं से की है, मेरा ग्रेजुएशन वहीं से किया है। अगर मैं एक अपनी कहानी बताना चाहूँ तो मैं यही बताऊँगी कि मेरा बचपन जो है बहुत ही सरल नहीं था। स्ट्रगल्स भी थे, आगे पढ़ने की चाह तो बिल्कुल नहीं थी। जो आज हम हैं, जो आज हमने हासिल किया है, उससे हम बहुत ही अलग थे। हम एक ऐसे परिवार से हैं जहाँ पर लड़कियों को education के लिए बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित नहीं किया जाता है। हम तीन बहनें थे, मैं बीच में सेकंड नंबर मेरा था। तो वहाँ पर एक मेंटालिटी रहती है टिपिकल कि लड़कियों ने तो शादी करके आगे अगले घर चले जाना है, तो क्यों इन्हें पढ़ाना है, राइट। तो कुछ इस तरह का ही माहौल था वहाँ पर। तो बचपन में, लेकिन हमारी जो माताजी थी वो बॉम्बे से रही हैं, उनकी शादी सहारनपुर में हुई, तो उन्होंने वो थोड़ा माहौल देखा है, तो उन्होंने थोड़ा स्ट्रगल किया हमारे लिए और हमें इंग्लिश, तीनों बहनों को इंग्लिश मीडियम स्कूल में डाला था। लेकिन कहते हैं चंचल स्वभाव था, सीरियस नहीं थे, तो बहुत कहते हैं ना, माँ बाप बोलते हैं पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, लेकिन हम कभी सीरियस नहीं लेते। तो फिफ्थ क्लास तक हम इंग्लिश मीडियम में थे, लेकिन फिफ्थ में हम फेल हो गए, तो हमें वहाँ से निकाल कर फिर वो टिपिकल वही एनवायरनमेंट में हमें, पूजा जी, हमें इंग्लिश मीडियम स्कूल में हमारी माता जी की ज़िद से डाल तो दिया गया और फिफ्थ क्लास तक हम वहाँ रहे भी, लेकिन जब देखा कि दो दो सब्जेक्ट्स में हम फेल होते गए, तो उसके बाद डिसीजन ये आया घर से कि इन्हें गवर्नमेंट स्कूल में ही डाल दिया जाए। तो हम वहाँ से गवर्नमेंट स्कूल में शिफ्ट हो गए। अब वहाँ आए हम, कहते हैं वो एक क्लास होता है इंग्लिश मीडियम का, एक हिंदी मीडियम का क्लास होता है, तो उसमें बहुत डिफरेंस होता है। लेकिन उसमें एक अपने आप में एक सीख थी कि जैसे इंग्लिश मीडियम स्कूल में आप कैसे बेंचेस पे बैठते हैं, टीचर्स आपसे इंग्लिश में बात करते हैं, गवर्नमेंट स्कूल में आप दरी पर बैठते हैं, आपका क्लास बहुत डिफरेंस हो जाता है क्लास में।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन वहाँ पर एक बात बहुत अच्छी थी कि जो सब्जेक्ट्स थे, हर सब्जेक्ट्स में हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथ्स हो, क्योंकि हमने इंग्लिश मीडियम में इतना कुछ पढ़ाई कर ली थी कि हमें हिंदी मीडियम का जो बोर्ड था वो बहुत ईजी लगने लगा और कहीं ना कहीं हम वो 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स स्कोर करने लगे। अब वो जो एक बार कर लिया ना, तो हर टीचर आपको रिस्पेक्ट देती है, सम्मान देती है, और जब आपको लाइफ में एक बार उसका चस्का लग जाता है तो वो छूटना बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर आपको ऐसा लगता है बस लाइफ में अगर कुछ है तो यही है, आप कुछ भी करेंगे लेकिन आपको ये सम्मान चाहिए, और अगर इसको बरकरार रखना है तो आपको तो मेहनत करनी ही पड़ेगी।
करनी पड़ेगी।
<laughs> हाँ, तो वो एक लाइफ का टर्निंग पॉइंट था।
जी बिल्कुल।
रहे हमने सहारनपुर से ही ग्रेजुएशन की, अब ग्रेजुएशन कर ली हमने। बैक ऑफ the mind ये चल रहा था, ग्रेजुएशन हो गई है, शादी हो जाएगी, अगले घर जाएंगे, फिर वही लाइफ रूटीन चलेगी, इसमें नहीं जाना है। तो मैंने कुछ थोड़ा सा तिगड़म लड़ाया। I went to Bombay, interviews दिए, वहाँ से एक ऑफ़र लेटर ले लिया, मम्मी को दिखाया, मम्मी को पटाया, मम्मी ने कहा हाँ नहीं, लड़की को आगे बढ़ना है तो हमें चांस दे देना चाहिए। तो उन्होंने पापा को थोड़ा कन्विंस किया। तो बड़ी दीदी की तो शादी हो गई थी 19 साल में, मुझे वो कदम पे चलना नहीं था, मैं वहाँ से निकल गई। भले वो ऑफ़र लेटर मेरा कॉल सेंटर का था पूजा जी, और कॉल सेंटर की jobs are not that easy.
जी। हम्म।
तो जब मैंने वो, अब आप ये सोचिए कि एक वर्नाकुलर मीडियम से निकल के, हिंदी मीडियम से निकल के आप एक इंटरनेशनल कॉल सेंटर में अगर जॉब करने जा रहे हैं तो आपको कैसे कैसे चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे। लेकिन फिर भी हमने वो किया, क्योंकि अब हम जो कहते हैं ना वो टशन में हम घर से आ तो गए हैं, वापस नहीं जा सकते हैं, अब तो आगे ही कदम रख दिया तो आगे ही बढ़ना है।
नहीं जाना, करना है। हाँ।
हाँ, तो वो किया। उस दौरान मुझे रंजन जी मिले, रंजन अग्रवाल। उन्होंने अप्रोच किया मेरे पेरेंट्स को, पेरेंट्स ने मुझे वापस घर बुला लिया। एक साल तक तो फादर ने मना किया कि नहीं, हमें ये शादी नहीं करनी है, क्योंकि इतनी दूर कौन जाएगा बॉम्बे। लेकिन एक साल के बाद कहते हैं ना, जब डेस्टिनी मैटर्स the most, वो लिखा था मेरा जाना वहाँ पर, शादी हो गई रंजन जी से। तो लाइफ में ये जो दूसरी बात एक साथ में अच्छी हुई थी वो ये थी कि अप्रूवल मिल गया घर से उनके साथ शादी करने का।
लेकिन ये बात अच्छी थी कि आप इतने ऐसे एटमॉस्फेयर में, मतलब आपका घर ऐसा था कि जहाँ पर education को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती थी, उसके बावजूद भी आपने अपनी पढ़ाई आगे की और उसे किस तरह से आपने पूरा कंप्लीट किया?
एक लड़की की जो लाइफ होती है उसमें जो चेंजेस आते हैं वो उसके एक स्टेप्स होते हैं।
जी।
एक शादी से पहले का स्टेप, एक शादी के बाद का स्टेप, एक माँ बनने के बाद का स्टेप।
जी। बिल्कुल।
तो अब ये जो सेकंड फेज़ था, फर्स्ट फेज़ इतना ही था, वहाँ की डेस्टिनी इतनी ही लिखी थी, पता है। अब आगे अगर ससुराल ऐसा मिल गया कि जहाँ आपको कुछ करना ही नहीं है तो आप कितना भी आगे बढ़ जाएं सब बेकार है, राइट। तो ये बात बहुत अच्छी हुई मेरे साथ कि घर से अप्रूवल मिल गई, रंजन जी के साथ हमारी बाकायदा शादी हो गई, हाँ अरेंज मैरिज हुई। और उसके बाद जो मेरे हस्बैंड हैं, he is from Marwari family.
अच्छा।
So अब मारवाड़ी कल्चर कैसा है कि घर की बहू कैसे बाहर जाएगी, कैसे काम करेगी, लेकिन मेरी चार चार नंदे हैं, जॉइंट फैमिली था, तो उन्होंने वो सबकी सुनते थे, लेकिन सबके सुनने के बाद भी उनकी दूसरों की सोच को अपनी सोच पे ना हावी होने देना, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो उन्होंने उन सब चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए, साइड में रखते हुए मुझे परमिशन दी जॉब करने की। मैंने जॉब किया, वहाँ पर मेरा एक और अचीवमेंट था कि JP Morgan Chase, जिसमें हर एक यंगस्टर का सपना होता है इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में जाने का, कि आज अगर उसने जॉब कर ली, उसके CV पे वो ठप्पा आ गया, तो मतलब उसने लाइफ में बहुत कुछ अचीव कर लिया।
क्या बात है।
तो वहाँ पर कुछ एप्लीकेशंस उस दिन 350 के करीब आई थी, जिसमें से उन्होंने सिर्फ 6 का सिलेक्शन किया था। I was one of them. तो ऐसा लगा हाँ भाई, बड़े शहर में आके कुछ तो किया है, हाँ कुछ तो दम है।
जी बिल्कुल। जी, आपकी अचीवमेंट्स तो बहुत रही हैं। तो सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे मिसेस यूनिवर्स 2022।
मैं इसमें आपको पढ़ाई, जो आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा था, मैं इसमें वही पढ़ाई की बात कर रही हूँ। तो JP Morgan में जब मैंने कदम रखा, वहाँ देखा हर एक के पास 2-2 डिग्री, 3-3 डिग्रीज है, कोई ICWA भी है, MBA भी है, CA भी है, मतलब इतना इतना पढ़ा और हम क्या है, हम तो खाली ग्रेजुएट हैं, राइट। तो उसने मुझे मोटिवेट किया MBA करने के लिए।
अच्छा,
तब मैंने 3 साल लगातार कॉलेज अटेंड किया, जॉब अटेंड की, जॉइंट फैमिली संभाली, और तब जाके 3 साल के बाद 2011 में मुझे मेरी डिग्री हाथ में आ गई। So that was a proud moment.
तो इसका मतलब आपने साथ में अपनी जॉब भी की और साथ में पढ़ाई भी की और घर को भी संभाला। आपने तीनों चीज़ों को संभाला और साथ में अपनी पढ़ाई को, education को पूरा कंप्लीट किया।
बिल्कुल 3 साल तक ये रूटीन चला, लेकिन 3 साल में बहुत कुछ सहा है, बहुत कुछ देखा भी है, लेकिन बस एक टारगेट था कि डिग्री चाहिए हाथ में, एक वो सपना था, उसको पूरा करना था, बाकी जो होगा देख लेंगे।
क्या होगा, ठीक है कोई नहीं। लेकिन वो एक लगन थी, एक आग थी, उसको लेकर हम चलते रहे, आगे बढ़ते रहे, तो वो भी मुकाम पर हम पहुंच गए। उसके बाद फिर ऑफ़र्स आए, बहुत बड़े बड़े बैंक से भी ऑफ़र्स आए। तो मैंने जर्मन का एक बैंक है डॉइश बैंक, और बहुत रिनोन बैंक है, उसमें मुझे ऑफ़र आया, मैंने उसमें काम किया। 2013 में मैंने अपने करियर को थोड़ा ब्रेक दिया।
अचीवमेंट्स तो आपकी बहुत हैं। अब बात करते हैं कि आपने 2022 में हाल ही में मिसेस यूनिवर्स का खिताब भी हासिल किया है, तो ये कैसे हुआ और इसका कैसे हुआ आपका, बताइए।
जैसा कि मैंने आपको कहा कि एक लड़की के ज़िंदगी में चेंजेस आते हैं शादी के बाद और एक माँ बनने के बाद। तो जब 2013 में मैंने अपने करियर को ब्रेक दिया, उसके बाद क्योंकि हमें अपनी लाइफ आगे बढ़ानी थी, 2 से 3 होना था, वो पॉसिबल नहीं था करियर के साथ। तो शादी के 9 साल के बाद हमने सोचा कि चलो let's break it here. अब वो कर तो लिया, लेकिन वो इजी नहीं था। जब आप में कुछ करने का जज्बा हो और आपको घर पे बैठना पड़े तो ये इतना इजी नहीं होता है। कोई नहीं, लेकिन ठीक है, आप माँ बन भी गए, लेकिन जब एक कहते हैं ना, आप बहू से, पत्नी से माँ बनते हैं तो आपके साथ बहुत सारी जिम्मेदारियाँ भी आ जाती हैं उसके साथ, राइट। आपका मानसिकता भी प्रभाव होती है, शारीरिक भी प्रभाव होता है, राइट। शरीर में बहुत बदलाव भी आए, ऐसा लगा कि जैसे बस अब कुछ कर ही नहीं पाएंगे, राइट। कॉन्फिडेंस ही बिल्कुल ख़त्म हो गया था। लेकिन वो ख़त्म हो रहा था, लेकिन उसको होने नहीं देना था, वो अपना एक मोटो था। तो कोई नहीं, हम फिर दोबारा से जुट गए। कोई नहीं, पहले अपने दिमाग को शांत किया, अपने मन को समझाया कि नहीं अब तो आगे करके दिखाना है ये काम भी, राइट। तो अपने लग गए अपने शरीर सुधार की तरफ। वहाँ से फिर मुझे एक ऑफ़र आया मिसेस फेब इंडिया 2021 का। सोचा जाए नहीं जाए, बहुत कश्मकश थी, लेकिन ठीक है, लाइफ में मेरा एक हमेशा मोटो है और सभी के लिए संदेश भी है कि कोई भी अपॉर्चुनिटी आए उसको छोटा नहीं समझना चाहिए, क्योंकि हर एक कोई भी आहट अगर आपके दरवाजे पे दस्तक देती है वो एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है और उसको कन्वर्ट करना भी आपके अपने हाथ में है। तो मुझे अपॉर्चुनिटी आई थी मिसेस फैब 2021 की, मिसेस फैब इंडिया, ये गोवा में हुआ था और मैंने लिया, उसमें पार्टिसिपेट था। तब मैं थोड़ी बल्कि भी थी, लेकिन फिर भी वहाँ पर कुछ 20 स्टेट से गर्ल्स I थी और उसमें I could hold the position in top 5। So again वो एक छोटा सा स्टेप आपके मॉरल बूस्टअप के लिए बहुत है, राइट। तो अब तो क्या था कि अब टॉप 5 में आ गए, टॉप 3 में रह गए। खुशी ये नहीं थी कि टॉप 5 में आए, खुशी दुख इस बात का था कि टॉप 3 में नहीं आ पाए, राइट। वो कैसे छूटना था, उसको भी पूरा करना था, ठीक है। हालांकि ये मेरा करियर तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने कहा करके दिखाना है कि आज अगर इस एज में हम कर सकते हैं तो दूसरे क्यों नहीं कर सकते हैं, राइट। ये भी मैं हर एक महिला को यही संदेश देना चाहती हूँ कि एज कोई भी हो, जो आपके अंदर आग है उसको पहचानिए और उसको पकड़ के बस आगे बढ़ते जाइए, आपको झक मार के सफलता मिलेगी। <laughs>
जैसा कि आपने बताया कि फैब इंडिया में आप टॉप 3 में नहीं आ सकी और फिर आपने तैयारी की, तो वो क्या तैयारी थी जिसकी वजह से आप इस खिताब को जीत पाई?
और तैयारी तो देखिए सब करते हैं, राइट। आप डाइटिंग कर लीजिए, आप जिम ज्वाइन कर लीजिए, एक्सरसाइज कर लीजिए, योगा कर लीजिए, बात वो नहीं है।
जी
बात है कि आप मेंटली कितने प्रिपेयर है, आपके अंदर कितनी पॉजिटिविटी है, आपके जो सराउंडिंग में है, जो आपके साथ लोग जुड़े हैं वो कितना चाहते हैं आपका अच्छा।
जी
तो मेरे लिए बहुत मैटर करता था। जब मैं टॉप 3 में नहीं आ सकी, मेरा बेटा है, आज 8 साल का बेटा है, वो देखता है कैसे मम्मी स्पीचेस देती हैं, तो वो मैं जैसे ही स्टेज से बाहर आई and he was like mama you did a good job, और वो मुझे कंसोल कर रहा है कि mama it was a fantastic, you were looking outstanding, अब you should be happy. मतलब वो मुझे इतना मोटिवेट कर रहा था, अब आप 5 पर आए हो, अब आप टॉप फर्स्ट नंबर 1 पे आएंगे।
जी
तो वो बूस्टअप, वो उसका कहना, उसका मुझ में कॉन्फिडेंस, मेरे बेटे का कॉन्फिडेंस, मेरे हस्बैंड का कॉन्फिडेंस, मतलब इतना ज़्यादा था। उन्हें ये पता था कि अब अगला जो शो होगा उसमें ये टॉप नंबर 1 ही होगी। मतलब मुझे यकीन होना हो, लेकिन उनका यकीन था।
लेकिन उन्हें पूरा यकीन था कि आप इससे जीतेंगी ज़रूर और वो आपने कर दिखाया,
यस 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 यस। सो वही मेरी तैयारी थी कि उन लोगों में इतना कॉन्फिडेंस भर चुकी या उन लोगों ने इतना कॉन्फिडेंस गेन कर लिया कि जिस वो कॉन्फिडेंस मेरे लिए बहुत था।
आपको दे दिया। आपने एज अ मोटिवेशनल स्पीकर भी बहुत सारी स्पीचेस दी, बहुत जगह काम किया और लाइफ कोचिंग भी कर रही हैं आप, तो इसके बारे में बताइए कि इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
अच्छा, मैंने 2013 में डिसाइड किया कि हमें फैमिली आगे बढ़ाना है, तो उसमें तो आपको ऑफिस जाना ही नहीं है, आप पूरा दिन घर पर हैं। तो एक महिला जो दिन के 13 घंटे ऑफिस में बिताती है और हर वक्त काम करती रहती है, तो उसके लिए घर पे बैठना कितना मुश्किल होगा, राइट। तो उसमें ऐसा हुआ बीच में, वो भी बहुत एक अच्छी बात थी कि लोगों का एक भरोसा था, विश्वास था, लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स होती थी तो they used to come to me.
for moral support, for suggestions, for advice. तो वो लोग जब आते थे और उनको अच्छा लगता था तो दूसरे लोग भी अप्रोच करते थे। तो ऐसा जब उनका कुछ अच्छा होता था तो उससे जो खुशी मिलती थी वो खुशी मैंने कभी महसूस नहीं करी।
जी। हम्म।
तो उसी चीज़ ने मुझे प्रेरणा दी कि नहीं, अब इस जो हमें भगवान ने लाइफ दी है तो क्यों ना ये दूसरों के अच्छे के लिए यूज़ की जाए, राइट। सो बस वहीं से हम चालू हो गए। और फिर उसके बाद बहुत अच्छे लोग हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। बॉम्बे में डॉक्टर एसोसिएशन है, वो जुड़ा हुआ है, प्लस आपका ICWA है एसोसिएशन, वो भी जुड़े हुए हैं, CA है, वो भी जुड़े हुए हैं। तो वहाँ पर लॉयर्स हैं, तो उनके यहाँ जब भी कोई भी सेशन होता है they always call, वो चाहते हैं उनके सब्जेक्ट पर नहीं लेकिन सब्जेक्ट से हटकर।
हम्म।
अभी पीछे एक सेमिनार था जिसमें 500 नर्सेज थी हॉस्पिटल में और उनको ट्रेन करना था, उनको टाइम मैनेजमेंट बताना था, just a very simple topic.
हम्म।
So motivate आप किसी को भी किसी भी टॉपिक पे कर सकते हैं, राइट।
जी बिल्कुल।
ज़रूरी नहीं उसके लिए आपको बुकिश नॉलेज ही होना ज़रूरी है, डॉक्टर ही होना ज़रूरी है, लॉयर ही होना ज़रूरी है, right. So technical information is not important at all.
Yes. आपने एज अ सोशल एक्टिविस्ट भी बहुत काम किया है और आपको अवार्ड्स भी बहुत मिले हैं उसके लिए, तो उसके बारे में कुछ बताइए।
बस ज़्यादा कुछ नहीं, मैं जिस वेसिनिटी में रहती थी वहाँ पर कुछ 500 के करीब कुछ फ्लैट्स थे। अब लेडीज़ बहुत थी, सब घरेलू थी। अब जब अपने को अपने अंदर कुछ टैलेंट है तो कुछ उनके लिए भी किया जाए, राइट, कुछ उनको भी दिया जाए।
जी। जी।
तो हमने कुछ जैसे मेहंदी क्लासेस हो गई फ्री, वो उनके लिए कंडक्ट कर दी, योगा क्लासेस हो गई वो कंडक्ट कर दी।
हम्म।
फिर आपका ये मंदिर सबको बहुत दूर पड़ता था मंदिर जाने के लिए, बहुत पेन होता था देखकर, क्योंकि श्रद्धा तो हर इंसान में श्रद्धा है, लेकिन अगर हम उन्हें कहें कि आप घर में ही बैठ के पूजा कर लो तो कोई रुकेगा भी नहीं, राइट। सबको जाना मंदिर जाना है, लेकिन जब वो बूढ़े लोग पैदल चल के जाते थे तो बहुत दुख भी लगता था। तो उनके लिए मंदिर भी बनवाया वहाँ पर, तो और उसमें बहुत सारे भगवान की प्रतिष्ठा भी की ताकि किसी भी दिन किसी को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़े। फिर कुछ सीनियर सिटीजन्स हैं, अब आप और हम, भगवान ने इतनी क्षमता दी है कि हम कहीं भी जा सकते हैं, राइट। लेकिन जो हमारे बूढ़े लोग होते हैं, राइट, उनके बच्चे बहुत ज़्यादा केयर नहीं कर पाते। मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि नहीं करते हैं, लेकिन नहीं टाइम होता है, राइट, अपनी पर्सनल लाइफ भी होती है।
स्मिता जी, हम आपसे पूछना चाहेंगे कि आपके आगे के फ्यूचर प्लान्स क्या हैं?
पूजा जी देखिए, जो पानी कैसा रहता है,
बहता रहता है।
बहता रहता है, जिस जगह दिशा मिल जाती है उस जगह मुड़ जाता है, है ना।
जी जी बिल्कुल।
लेकिन उसका मतलब ये नहीं उसका अपना अस्तित्व नहीं है, राइट।
जी बिल्कुल।
सो अगर आप मेरी बात करें तो मैं चाहती हूँ जो भी मेरे रास्ते आ रहा है मैं हर एक चीज़ को यूटिलाइज़ करूँ। और कहते हैं ना, वो मैंने वो एक आग वाली बात कही थी, ये आग कभी बुझती ही नहीं है।
हम्म हम्म
ये जो प्यास है ना ऊपर बढ़ने की, वो कभी कम होती ही नहीं है। जितना आप पिएंगे वो और बढ़ती चली जाएगी।
हम्म। बढ़ती चली जाएगी।
यस, तो अगर मैं यहाँ आई हूँ, हाँ, लेकिन मेरा एक मकसद ज़रूर है, आज मैंने जो भी सीखा है, जो भी कमाया है, या जहाँ भी हूँ मैं, मुझसे कितने लोगों का भला हो सकता है, कितनी महिलाएं अपने जीवन को सुधार सकती हैं या मेरे थ्रू कोई भी बेनिफिट ले सकती हैं। I am happy to give. उनको लेना आना चाहिए। अगर मैं 100 में से 10 महिलाओं के जीवन में भी सुधार कर पाऊँ तो वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। क्योंकि मैंने जैसे बोला आपको, हर एक के अंदर हुनर होता है, लेकिन हम अपने घर गृहस्थी में इतना खो जाते हैं कि हम उसे पहचानना ही भूल जाते हैं और सिर्फ दुनिया के लिए चलते रहते हैं, दुनिया के लिए काम करते रहते हैं, अपने आप को वक्त ही नहीं दे पाते।
बिल्कुल।
तो अगर आप घर गृहस्थी को संभालते हुए अपने आप को तब वक्त नहीं दे पाई हैं तो आज दे दीजिए। उम्र मत देखिए, बस बढ़ते जाइए।
जी।
यही मेरा मकसद है, यही मेरी सोच है।
स्मिता जी, आप हमारे नाजरीन को क्या मैसेज देना चाहेंगी?
एक पत्थर चोट खाकर पत्थर पत्थर हो गया, एक पत्थर चोट सहकर शंकर शंकर हो गया। तो लाइफ में हमारे जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं, परेशानियां आती हैं, हमें उन सबको, जिसने उन सबको सह लिया वो आगे बढ़ गया, और जिसने जो नहीं सह पाया वो बिखर कर रह गया। तो ज़िंदगी में परेशानियां तो आती ही रहेंगी, लेकिन हमें आगे बढ़ते रहना है और हमें अपने आप से एक वादा करना है कि आज हमारे जो बच्चे हैं, चाहे वो बेटा है बेटी है, दोनों को बराबर की शिक्षा देनी है। उसी से हम उनकी कीमत और बढ़ा सकते हैं, वो अपनी जीवन में, अपने लाइफ में अपने लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं। क्योंकि लाइफ में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, एक पोजीशन, एक मनी। दोनों साथ साथ चलते हैं और दोनों तभी मिलते हैं जब हमारा खुद का education स्ट्रांग हो। तो education का दामन हमें कभी नहीं छोड़ना चाहिए और हमें अपने बच्चों को निरंतर वो देते रहना चाहिए। आज मैं आपके सामने बैठी हूँ, इस पोजीशन पर हूँ, दूरदर्शन में मुझे आने का यहाँ पर अवसर मिला है क्योंकि मैं उस मुकाम पर पहुँची हूँ। और यहाँ पर पहुँचना इतना आसान नहीं था, लेकिन फिर भी उसको आसान बनाया, उसका श्रेय मैं देना चाहूँगी मेरे हस्बैंड को, रंजन अग्रवाल जी, जिन्होंने आज अपने लिए ना सोचते हुए हमेशा निरंतर मेरा साथ दिया है और हमेशा मेरे साथ हर पल खड़े रहे हैं। सबसे बड़ा एग्जाम्पल वो यही है कि आज 4 दिन से मैं दिल्ली में हूँ, लेकिन वो आज बेबी को 4 दिन से संभाल भी रहे हैं, बहुत अच्छे से उसकी केयर भी कर रहे हैं, उसको खुश भी रख रहे हैं। तो आज मैं एटलीस्ट टेंशन फ्री होकर आप सबके सामने यहाँ पर आराम से बैठी हूँ।
स्मिता जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ आए और आपने हमें समय दिया। आपका बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया। तो हम बात कर रहे थे स्मिता रंजन से। आज के एपिसोड में इतना ही। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। आदाब।